तो कैसा अगर आप लोग ओपो के फोन यूस कर रहे हैं और अगर आपके फोन में सो होता है टेस्ट is stopped due to network change आप लोग अगर इस्पीड टेस्ट करते हैं अपने फोन में और यह एरर आता है तो इससे कैसे आप लोग को सॉलू करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा पिलका इकुन को प्रेस कर लेना है तो सिंपल आपको क्या करना होगा आपको अपनी फोन को एक बार सुइच आफ करके सुइच आन कर लेना है काफी चांसे की प्राब्ल और एक बार अपने फोन के जो network का settings होती है उसे reset कर दे इसमें आपके storage का कोई भी data delete नहीं होगा आपको निश्च चितरेना है तो सिंपल आपको restart करना है पहला दूसरा settings को reset कर देना है डेसे सिंपले आपकी problem fix हो जाएगी मिलते है next वीडियो में जय माता दी